बेलगाव चे स्मार्ट सिटी ओजुने मदे नोंद जाली आहे पान या स्मार्ट सिटी अधिकारां कडून बेलगाव चे विकास केला जाता हे का असा प्रश्न हाग गंभीर मनला हे करें स्मार्ट सिटी ओजुने अंतर गत रस्त्यां चे कामकास केले जाता हे आसे चेक ताजे उधारन मंजे बेलगाव शवरातील केपी टीसियल चा रस्ता, हा रस्ता तबल 24 करोण रुपे खर्च करूं पनवने तला है, पन एतिल रहिवाशांचे असे मन्ने हैं कि हे जे रस्तियाचे काम केलेले हैं है अतीचे अयोग्या है, कारण जा प्रकारे हा रस कारां करूं जे कारे केलेले हैं है, इंजिनियर करूं तल केलेले नाहीच, ऐसा दूर्ग निश्चे या ने एतिल रहिवाशां कडूं आरोप केला जाता है तो हैं कशा प्रकारे निर्मान केलेले हैं है। के अनन चा प्रतिन दिनी गेट लेला है तराम ही तुम्हाला दाखाव नारा होत पन खर्रसांगाचे मटला तर स्मार्ट सिटी ओजनें तर गत लोकांची फसोनुकस केली जाता है कारण केपी टीसल रस्ता कामकाज तबल 24 करो रुपे खर्च करून केला है पन हाप पैसा नेमका खुठग खर्च केला है है तुम्हाला बाहुशकता भिखांडें स्मार्ट सिटी चा यादित आपले नाव कोरले खरे पन स्मार्ट सिटी ओजनें तर गत हो अधर्च होनारे सर्व विकास कारिय कोंत्या पद्धती ने होताрах याक्णे कोर्णाचे जलक्षा नाही स्मार्सिटी बनमिने साठी कारे रतस्तारे अधीकारी जोपे तैटकी काई कि चुकूर्नत सरकार नेत्याना स्मार्ट वोर्क करने चाठी निवड ले आए असे वाडता है सांकाचे तातपरिया है आहे कि बेलगाव शहरातील KPDCL रोड बनविनेचे कारिया स्मार्ट सिटी ओजनें तर्गत स्मार्ट रस्ता निर्मान असे एकुन 24 करोड रुपे खर्च करूं करने तले आहे पद हां KPDCL रस्ता पाहिला आस्ता, तर् स्मार्ट रस्ता तर्दूरज साध्या रस्तिया प्रमानेही हां रस्ता भाषत नही आहे स्मार्ट सटी अधिकार्यां कडूर अतिशेक कमी दर्जाचे काम वो अति दुरलक्ष पना एथे स्पष्ट दिसुनाला है केपी डिसेल रोड जवल जे केईबीचे अपार्टमेंट आहे एथे पानी शिर्ते कारण रस्त्याचे काम व्यवस्तित केले गेले ना ही एतिल रहिवाशांचा घरांचा कमपाउंडला लागून हा रस्ता उन्चा वर बनविन्याताला है जामुले रस्त्यावरी सर्व पानी घरा मदे शिर्ते वो रहिवाशांचा अपले गाड़या बाहर काड़ाला थुधात रास होता है हार रस्ता निर्मान करने पुरुवी एतिल रहिवाशांचा कड़ून कोंतात सल्ला सुधा स्मार्सी जाधिकारानी घेतला ना ही त्यामुले एतिल रहिवाशांचा कड़ून आक रोश ब्यक्त पकेला जाता है स्थालियर रहिवाशांचा कड़ून कोंता है आप क्या चाहते हो किया स्मार्ट सीटी कैसा रहना चाहिए कि महाराश्ट में जाका कैसा हुआ है कितना दिन काम चेल आप करना चाहिए इस कर Mississippi 24 स writing ही या या कामगरी है तो आपको क्या अच्चा लग उप्रा लग रहाएं ? क्यों सर् ? ऐसे नहीं है क्योंकali क्यों इसें अधिiezित आते हैं ? हिवेले अधिरे वेलेiendo de alimentation के एन ऽुगा ने शुड़ नोगले के अकी प्रासा से neueoweln mm आरोपा इदे आगिदे यारे वोदु सामन्य वेक्तियानना केली ड्राइनेज एंडिक आगवेकेतु आ आकड़ी आगवेकेतु मद्याट साइकल ट्रैक अतब वॉक ट्रैक आगिदे शरीयाद होंदु सरपराजु नीर आगते तु आदरे इस मार्ची टेली आगिरे कर्चो केले आगिदे। संप्रपोरन कामकरिए तागिदे शाइकल ट्रैक गळना अलवड़कीयान माड़ू आगिदे आगिदे। इलिजार ना प्रदेश्च दली होगुरुद यहलो सर्वे सामन्य वाद गोत्तिर वोंता माहिध्यागिरे हागे दरे अधिकारिगल के निम्मगे वोंदु केड़ुतर वोंता यक्षा प्रश्णे नन्ना दोंदु प्रश्णे इरे द्राइनेज नन्ना एंडिक माढ़िद्रे मद्ध्य दल्ली माढ़िद्रोंता ड्राइनेज नीरू आरत प्रदेश अल्लिंदपासा? और अधिकारिगल्या प्ुद्धी शक्ति यहनल भलके यहनल न माढ़िद्रोंता कामुगारी मोदलिगे cycle track ना मैटदा रे तद नंतर वाकिंग track ना मैटदा रे अध आध नंतर मद्यदली रज्जद वोंदू रस्टे या वोंदू बलबादी यली माटरू वोंथा वोंदू ड्राइनेज ना निवो काणू पुदागे इस तद निवे नोड़ता इदर मले सुर्यदर वांता कालन वागी सम्पूर्ण वाद निवो रस्टे मेल्वो परता इदे हागे इनमोंदे इस कामगारी सम्पूर्णा आध मेले cycle track मेल्लू कोड़ा परबोदू walking track मेल्लू कोड़ा परबोदू अधा आध नंतर ड्राइनेजगे नियर हरत बोड़त रहे हागे दिरे इस कामगारी सरी आइगे दिया इदू स्मार्ट कामगारी ना सरी ना एमबोदर यक्षा प्रश्णिया आगे येनो इस KPTCL वाद सम्पूर्णा कामगारी अधिकारिगोड वेच्च दल्ली कामगारी ना मारत ये दरे आधर कामगारी सम्पूर्णा वाद स्मार्ट शीट्टी आंतर जन्नरी की तिल्सोर यावरीती अब common people कुडा गोत्ता गुत्ते यावरीती आध कार आग बेका आगे दू सर्वेश सामान्य वागिरों तो वप वेक्टी हलताने सार एन इदू रस्टे मध्यतल्ली ने ड्राइनेज बन्दा का किरे हागिदरे आकडि इन्द बरुवंत इलिजान प्रदेश्च द नीरु हर्द्य लोक बेक्कु हागिदरे वाकिंग ट्राक नन्ना याख माड़िधे रहा साइकल्ट्रैकर ड्राइगल नना याख माड़िधे जनसामनेर यावरीती माडवेकंता मले नीरु यल्ली निंदरते होगुवांता हाधिकोड यल्ली वे ड्रैनेज कल अलुवाडिके यल्ला आगिदी अमपोधरपके संपुरुण माहीत्यानु कोड निमके नीड़ता यदिवे केपिटीसियल यरु बेलगवेल यरु वंता केपिटीसियल रस्ते असंपुरुणा कामगार यह दागिदे सद्धयन नोड़ता है इदर इनु रस्ते पासागल कोड यावदे रीत्याद वंदू अनू कोडा इल्ली इल्ला इनु नीरु तना हरीविक्यन बिट्टु बेरे हाधी इन्ना नीरू परतायरे इना मुख्य बगी ना वेढ़ बेक्कोंद रे अल माड़िरू उन्ता सैकल ट्रैक आगू वोकिंग ट्रैक इव यड़ू ट्रैक गळूनो बोश्या यार बिकादर नूँ केदर हेलतार इल्ला एन्डिकेने माड़वेक आगित्तू ट्रैनेज ना एन्डिक माड़िते नीर पास आगी रस्ते मेले परधंते तडिवोनता वंदू सन्नदाधनत वंदू उपायादू आधरे अधिखारिकलू इरी इति माड़िरू का रहनू इदिके सार्वे सामान्या जन्र कोड़ा इदने यहता है रोदू अला मधुलोट साइकल ट्रैक करना माड़ितारे आमेले वाकिंग ट्रैक करना माड़ितारे आकडिंदा हरद बरवंता नीरू साइकल ट्रैक हागु वाकिंग ट्रैक मेले बंदू आध नंतर ड्राइनल निर्गे पासा गुत्ते हागि दिर ईयन उपयोगा इदू स्मार्ट सिटी वर्कल्ला अनुवंदू मात्र कोड़ु कोड़ कीलिबरता इरे फिक्षकराय नोड़ तरला स्मार्ट सिटी आडियल依ी नड़िदूंता इप्पध नालकु कोड़ी वेच्चदली नड़िदू वंता इसygen मात्र अदि रस्थए स्मार्ट प्राइक कना वंदू कामगारि याओरिती येदे अधिखारिगले नियु माडर वंता क्यलसा जनसामन्यारेगे वंदू स्पंधनी आगिरुबेक्कु अवरको कुड अनुकूलाव आगिरुबेक्कु आरीत्याद वंद कामगारी आगिदरे यावदे जना कुड यावदे तराद आरोप वंना माड़ोधिला अधर इल्ले नडदिरु वंता कामगारी नोड़िदरे निज्जुवागलू इदु कामगारी स्मार्ट सिटी अधिकारिगलू माड़े वरुदे अल्ला यारो अबरु माड़िदार्यनों वंदो आकुरच कोड इल्लिया सलियर कोड वेक्त पड़सा यदरे यारो अधिकारिगलू माड़े वरुदे नवी निटनार कनडमा LEE प्रेख दोडिए, 3.1000 टाल गटी बिल्विक ग्हाण ऊ mau ट्रफנ काकुरच कोड़ टन वेक्विद विद्पनाटन मार Armी T जियर थे प्रप्रिटेकल यारे गविस लग्टमेट the 걸로 to provide control is uh control of the services i'm project monitoring unfortunately labour India went bankrupt and it went to NGLT then later practical India which is a infrastructure company took over Lamar India and signed an agreement with belgami smart city limited it the most astonishing thing about this part is that we all need to understand हैं लेगा आफ बता है क मति हमें लागफ coses आई रेमित मेट विट्र ज खञेहां और इंदिन में कर अखम कर अई अट पिक टाय जाएर ने तो बांकिर्ट रिधन धिकन और घ्क्रम्टि को ख généralएं लीर घोगना विल खिल ऑ्लगच टी ये whatever the agreement between belgami smart city limited and practical india they have never appointed they have never hired a full team a full qualified team or experienced team they have always been understaffed and they always try to finish their work with shortcomings and this is one of the main reason that many projects have failed in belgami and they've also been wrongly reporting to government of karnataka that they have finished many projects it is very unfortunate to know that belgami in belgami a lot of government funds have been used only for roads it could be the cm's hundred core fund or the funds from city corporation or from the pwd or from belgami urban development authority all the funds are being only used for roads and you will be quite surprised to know that out of thousand crores allotted for belgami smart city projects by state government and central government 350 crores the whopping 350 crores has been only used for developing smart roads and you will be shocked to know the way the the quality and the work of the quality of work and the design of the smart courts are happening you all must be aware a few months back when there was floods in belgami city and most of the roads were damaged and a lot of in many places where the smart routes are being built there was no proper planning of uh flow of storm water uh basically for a flow of storm waters and for that reason the roads were damaged and if you go to see now most of the roads that are being planned there is no proper planning the designs the designs are faulty the the drainage the drains in the on the roads are between the footpath and the road when they have to be after the footpath so there have been many 40 designs and there has been there is since there is an absence of a road expert as for the agreement between bscl and and the pmc they need to hire a road expert who would basically be advising them on the road designs and estimates and all but even after spending 350 crores there is no road expert to approve these designs and monitor the world as of now the pmc's uh team leader mr vivek valia has been approving the designs he has no experience in this kind of work and without any experience he is doing this and all this at the stake of the aspirations of people of belgami this is one problem the other problem being bharat electrical limited a public uh a psu with government of india which is known for its uh excellent quality in different related projects and all but they do not have any experience in smart cities or integrated command and control center projects they have taken belgami's work to develop the integrated command and control center in uh in the smart city projects unfortunately it has been more than three years that they have not delivered anything the main reason being because they do not have any experience nor a proper team in this and they have always hired subcontractors to deliver these projects and today they have hired around more than four to five subcontractors to deliver this project which is a total failure and since they have failed and the officials at belgami smart city limited and the officials and the officials and the higher officials that the in government of karnataka have been lenient because bel is a government of india company since bel is a government of india company we the people of belgami are suffering and uh since bl has no expertise in this even if they finish the world it would be in a it would be done in a very uh half a hard way which would definitely affect uh the entire uh system because the command and control center project is the most important is like the uh the brain or the nerve center of this entire uh smart cities project so i am requesting the people belgami we have started this campaign in the interest of belgami since belgami is going to be one of the most prominent smart cities in karnataka it is our responsibility to to see that these projects are implemented successfully so i request you all to support our campaign and help us so that the government and the concerned officials realize that the pmc has to be changed the pmc tractable india has to be changed and the integrated command and control center contractor bl has to be changed only then things will move in the right direction please support us thank you so i have uh पूर्ण योग्या रिती ने केले जाता शून। तेथील जनता सुकिया है। पन बिलगा मधिल जे केपिटीसेल रोड कामकाज केले गेले आहे। ते पाहून असे वाट अता है कि हे काम कोनी इंजिनियर ने केलेज नहीं मुलात। एक अशिक्षित वेक्ती ही यापेक्षा चांगला रस्ता वो वेवस्तित रित्या करेल। पन स्वताला सुशिक्षित वो स्मार्ट कामकाज करनारे मनुण गेनारे है आधिकारी स्मार्ट सिटी योजने चा नावा खाली सरकार चाप 25 सालूट अता है। वो जनतेला वेडे समझता है श्रीनगर मतेही हीच अवस्था या स्मार्ट सिटी अधिकारा निकेले लिया है केपी टीसेल रोड तर अयोग्य रित्या बनविलाचा है शिवाय, आधी साइकल ट्रैक, मग वाकिंग ट्रैक, नंतर ड्रेनेज वो त्यां अंतर रस्ता निर्मान करने तला है हे कित्पत योग्या है, हे कसले प्लैना है, असा प्रश्न जनता करता है केपी टीसेल रस्ता निर्मान हे स्मार्ट काम असुच शकतना है असे दुर्ण निच्चयाने एती लोग सागता है स्मार्ट सिटी अधिकाराना कोंतेज न्यान नाही का साधा रस्ता निर्मान करनेचे काम माहीत नाही फक्त स्मार्ट सिटी उजनें तर गर्द 24 करोर रुपे लुख ले गेले आहीत का असा प्रश्ण इती उत्ववता है केपी टीसील रस्ता निर्मान काम काज है अविग्यानिक रित्या केले ले आहे है मात्र नकीज जसा कि तुम्हें आता पहला कि स्मार्ट सिटी आधिकारां करून के पी टीसील रस्ता निर्मान काम काज कशाप रखारे के लिए है आमचे के एन एन चैनल चे संपादक राजू टोपन वर यांचे नित्रुत्वा काली आमचे चैनल वर आमी कितेक दा बात्मी प्रसारित केले लिए कि विकास कारिया कशे केले पैजे फक्त स्मार्ट सिटी आधिकारां ना जागरूत करने साथी पर स्मार्ट सिटी आधिकारांची दुर्लक्ष ज्या प्रकारें विकास कर्याकडी होता है त्या प्रकारेंच आमीप प्रसारीत केलेला बातमयांकडी सुदा होता है है आसे नव होता सरकार कोड़ू स्मार्ट सिटी ओजुने अंतरगत एक हजार करोड रुपई जी निधी दिली गे लिया है जी विकास कारे करने साथी त्याचा उप्योग पकता अशा प्रकारे निक्रूष्ट दर्जा चे रस्ते कामकाच करने साथी वाया घटली जानारेत का पन जा टीकाणी रस्ता निर्मान केला जाता है तो कशा प्रकारे निक्ति गित्पत योगसर ठरेल या सथी तेती रहिवास्यांचे सलाग इने सुधा गरजेचे है त्याच प्रमाने रस्ता निर्मान करने गरजेचे है पन अशाज प्रकारे जर आमची बात मी पहुं चुदा है जागू जाले ना हीद की आपलीज मनमर्जी चालो ना हीद है तर पाहुयाद आमची के एने चैणल चाही इफेक्ट या स्मार्ची अधीकारे मोर होतो का की विकास कारिया कशा प्रकारे है पुड़े करज जाना ही हे पाहुया!